हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। तो चलिए आज क्वेश्चन नंबर 7 करते हैं Exercise 2.6 का, और इस चैप्टर का ये लास्ट क्वेश्चन होगा। तो देखिए आप सब बहुत खुश होंगे कि ये आपका चैप्टर बहुत जल्दी फिनिश हो गया। देखिए बहुत जल्दी तो फिनिश नहीं हुआ, काफ़ी टाइम लग गया, लेकिन चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे हुए। तो क्वेश्चन के अंदर देखिए आपके सामने मैं चला देता हूँ क्वेश्चन क्या है, आप रीड करिए। The denominator of rational number is greater than its numerator by 8। तो देखिए जैसे जैसे मैं क्वेश्चन पढ़ता जाता हूँ ना, उसको मैं लिखता भी जाता हूँ, जिससे आपके लिए क्वेश्चन करना बड़ा आसान हो जाएगा। तो क्वेश्चन के अंदर सबसे पहले इंफॉर्मेशन दी हुई है डिनोमिनेटर की। Denominator of rational number is greater than by numerator by 8। तो अगर हम न्यूमरेटर को 8 लेते हैं, let numerator be x, तो डिनोमिनेटर उससे कितना बड़ा है 8, डिनोमिनेटर कितना हो जाएगा x plus 8 हो जाएगा। क्वेश्चन में यही लिखा है ना, ठीक है। If the numerator is increased by 17, अब देखिए न्यू न्यूमरेटर क्या हो जाएगा, क्योंकि आपको एक इक्वेशन इसके अंदर फॉर्म करना है और अलग अलग सिचुएशंस आपको गिवन है, तो उसी सिचुएशन के साथ आपको इक्वेशन बनाना है। तो इसमें बोला है न्यूमरेटर is increased by 17, तो कितना हो जाएगा x plus 17 हो जाएगा ये, और डिनोमिनेटर कितना हो जाएगा, न्यू डिनोमिनेटर कितना हो जाएगा, डिनोमिनेटर डिक्रीज्ड बाय 1, तो x plus 8 minus 1। तो देखिए ये तो हमारा हो गया x plus 17 और ये हमारा कितना हो गया x plus 7। अब क्वेश्चन के अंदर इक्वेशन फॉर्म करनी है। देखिए कि अगर हम करते हैं तो हमारा नया नंबर क्या बनेगा 3:2। तो देखिए यहाँ पे इक्वेशन फॉर्म करते हैं हम, ध्यान से देखिएगा ये इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका। X plus 17 ये तो हो गया हमारा न्यूमरेटर, और x plus 7 ये क्या हो गया डिनोमिनेटर, और ये किसके इक्वल फॉर्म करेगा 3:2। तो इसको एक सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। तो आप देखिए 2 multiplied by x plus 17 equals to 3 multiplied by x plus 7, तो 2x हो गया यहाँ पे, और ये 17 2 ज़ा 34, 3x plus 7 3 ज़ा 21। तो यहाँ पे देखिए क्या है 34 minus 21 equals to 3x minus 2x, x equals to 34 में से 21 माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा 13। 13 जो आया है वो क्या आया है, x आया है। तो इसमें आपको नंबर फाइंड आउट करने थे कि डिनोमिनेटर क्या है और न्यूमरेटर क्या है। तो अगर न्यूमरेटर x है तो x का मतलब यहाँ पे क्या है 13 है, और डिनोमिनेटर x plus 8 है, तो 13 के अंदर अगर हम 8 प्लस कर देंगे तो कितना हो जाएगा 21।
ठीक है, तो I hope ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। तो आपको इस पूरे चैप्टर की प्रैक्टिस करनी है और अच्छी तरीके से, और इसी को आप अपना परफेक्ट करिए। बाकी प्लेलिस्ट के अंदर भी मैंने कुछ और चैप्टर्स ऐड करे हैं, आप देख सकते हो उनमें जाके। इस चैप्टर की WORKSHEET मैं कल अपलोड करूंगा और आपको उसकी प्रैक्टिस करनी है। तो आज के लिए चलिए बस इतना ही, अब कल करते हैं एक न्यू चैप्टर। Thank you.